वाई दिलूज को कैम एसे देना चाहते हैं कोमेंट में बताई। पाकिस्तान भी काफी अर्से तक इस शिदत पसंदी की लपेट में रहा एक तवील अर्से तक पाकिस्तान ने देश्ट गर्दों के खलाब जंग जारी रखी और इसी दौरान सेक्यूरिटी फोर्सिस की मुलाकात कुलबोशन यादेव नाम के आदमी से हुई जिसका नाम कु हमारे महमान हैं हमारे महमान खाने में मौजूद हैं पाकिस्तान देश्ट गर्दी के खलाफ ये जंग तो जीत गया लेकिन हमारे पडोसी मुलक भारत को देखें तुलग ऐसा राय के जैसे इंतहा पसंदी को सरकारी और कानूनी हैसियत हासिल हो गई है मोदी साहब ने जो शाइनिंग इंडिया को एक और इजाजिया मिला कि अमरीकी कमिशन बराए मथबी आजादी की दोहजार उन्नीस की सालाना रिपोर्ट में भारत को पहली मरतबा अकलियतों के लिए खतरनाक तरी मुलक करार दिया गया ये बात मैंने सिर्फ इसलिए कोच की क्योंके पाकिस् पाकिस्तान भारत के अंदर देश्चतगर्दी करवाता है और कुलबोशन पकड़ा पाकिस्तान से जाता है भारत पाकिस्तान पर देश्चतगर्दों की पना गाएं कायम करने का कायम रखने का इल्जाम लगाता है लेकिन खुद भारत में एक मकसूस गिरो इसके 20 करोड भ पाकिस्तान के करतार पूराधारी खोलने और पहली सिक्ष यूनिवस्टी के जराके अगदामात काबले तारीफ हैं कोई भी फर्द हकूमत या रियासत अपने अमल से पहचानी जाती है कि उसका आखर बियानिया क्या है पाकिस्तान अम्न चाहता है अम्न चाहता है और हम ये बात अमली सबूत के साथ करते हैं प्रैक्टिकली सिर्फ बात नहीं करते हैं लेकिन भारत अमन की बात तो करता है लेकिन खुद उसके अंदर कितना इंतशार पहल रहा है कैसके जिम्मेदार भी वो पाकिस्तान को ठहराएगा कैसे यह से हकीकत से मूँ मोड़ेगा बाएगा भारत? या इन रिपोर्ट्स को सिरे से मुस्तरत करता चला जाएगा? क्या मसलसल सीजफ फार की के खिलाफ वरजी किये जाएगा या फिर मुझा की हम कह सकते के टेबल पर भी कभी आयगा? जो किक सलूशन है कि मुजाकराद कब आएगा मुजाकराद के टेबल पर इन तमाम सवालाद के जवाबाद जानने के लिए आज मैंने अपने प्रोग्राम दावत दी लिए मौज़स महमानों को आप से तारुफ करवा देती हूँ जरनल एजाजवान साब मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तां से जरनल साब वाम वेलकम दिफाई तजिया कार है किसी तारुफ के मौताज नहीं बिर्गेडियर इटाइट गजनफर अली साब मेरे साथ मौजूद है आपसे पहला सवाल करनल साब भारत में मुसल्मान कैसे हैं या आप कैसे उनके हालात को बियान करेंगे एहतजाज क्यों करें और अमरीका को क्यों तर्श्वीश हो रही है करनल साब आपने बहुत अच्छा प्रियैंबल दिया और सबसे मज़िदार बात ये है कि पाकिस्तान के इस नजरिये को और इस प्रोपेगेंडा को सिवाए पाकिस्तानियों के और वो भी जो पढ़े लिखे पाकिस्तानी नहीं है वो ही ज्यादा उसको वैल्यू करते हैं अधरवाइस दुनिया में इस प्रोपेगेंडा की कोई वैल्यू नहीं है या आपको भी अच्छी तरह मालूम है और जिस अमरीकी रिपोर्ट का हवाला दे रही हैं आप मिनौर्टी के रिलेशन में पहली बात तो हम लोगों ने उसको खारिच किया है लेकिन फिर भी चलि को हिंदू बच्ची को अगवा करके और कैसे उसको मसल्मान बनाके और किसी लड़के से शादी कर दी तो ये पाकिस्तान के अंदर एक आम हालात हैं तो पाकिस्तान जब इस तरीके की बाते करता है तो ये एक मजाग सा लगता है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये हालत अकल चांद ट्विटर हैंडिल्स की अब ही आपको शुनना पड़ेगा अगर आप कुछ ट्विटर के बेसिस पे आप अपना प्रोग्राम कर रहे हैं तो मेरे ख़ाल से सहाफी होने का आपको तग्मार नहीं मिलना चाहिए आप बोलिये मैं आपको सुनना ही चाहरी हूं भी बोलि जी करनल साथ कम्लीट कीजी नहीं या और अच्छा होता और अच्छा होता कि किसी भूहता बोलना उसल्मान करनल करने शू का जाब और अच्छी त्रह देता तुम्सक्रा जूड़ बोलना इनकी आदत है जूड बोलने है, रियाकारी करनी है, धोका दाई देनी है, रेप करने है, जुर्म करने है अब ये सिर्फ कश्मीर तक नहीं कर दोची है फिरा, इनोंने कहाना कि नर्की को कनवर्ट करके और उसको शादी करा ली आप इनोंने नड़की को बास सुने, आपको मेरी बास सुनो, मेरी बास सुनो, मेरी बास सुनो, मेरी बास सुनो, मेरी फिजा इसको बंद करें, मेरी बास सुने, ये इस तरह की जूट बोते रहेंगे, इस तरह की जूट बोते रहेंगे, इस तरह की जूट बोते रहेंगे, ये मकार आद्मियों की बात सुनेंगे नerapa जिस थाicide इनकी बात hairy नेज़ पर उनके फूजी इनको गालिया देते हैं इनके फूजी और इनके फोजिन को कुटा कहते हैं इनके फोजिन को गाल्या देते हैं, जो वह कैई लेवल एक फिजा मैं बताऊंओं, इन करृटन साथ भा वा मेरी सुनें,। तर्वीनम में था, इनके अई करीप भामार। तुम तो होई बुस्रमानों की अवलाद हमने तो हिंदू लड़की को करणवर्ट दिर्वाया ना आप उसका जवाब भी तो सुनने ना जरतहां मुलकी साथ पर आपको मौका दूंड़ी आप बोलिएगा अच्छा एक ब्रेट अच्छा एक ब्रेट अच्छा एक ब्रेकार क इस इन्हों ने यह कहा किजी लड़की को कि इस इन्हों ने यह कहा किजी हमने लड़की को कराया और इन्होंने देंद्रा गांधी की शादी करते हुए मर्द को करा दिया जूट तो देखें का यह तो पैदवारी मुसल्मानों की है उसका नाम फिरोज गांधी रख लिया था यह तो यह तो पैदवारी कि कि यह कि की है कि है चले हो लो टेका है चले तो आप के जह कर दिए कर दोब कि बात क्षमिर की करते में तो यह लग lag करते ढ़ीं तो इनले मौकान तंब होशा है चाहि पैस्वर सिएल तो कि लिए हुआ होँ यह अगर यह लिए कि औंप वादी संदुरी मेरी एक बास सुन लीजे वॉट रहें आपको ओंडियू का दूनी इसंपर बात काक्ट गरें के जर्नल राज-कादियान साब जर्नल साब जर्नल साथ जर्नल साब आप बिगेटी सब एक मीनाइट, बिगेटी सब मुझे वॉका दें, करनल दंधीर सिंग सब मुझे जर्नल राज कादियान को शामिले बुट्व कर लें, जर्नल रब आपके तरफ आ रही हूं, पहले मुसल्मानों पर लव जिहाद का लगाया गया, अब भारत में मुसल्मानों को करोना जहाद के नाम पर तशदुद का निशाना बनाया जा रहे हैं, ऐसी ऐसी चीज़े हमारे सामने आचुके ओन रेकेड़ अब तो यूवी पर तमाम चीज़े आ जाती है, कुछ छुपा नहीं सकता, मुझे बताएं कि अब आपके मुद्देश में करोना भी जो पहल र है, और मैं अभी भी फिर उमीज जाहर करता हूँ कि दोनों परोज से मुझे में बहुत सारे समानता हैं, रहन सेन की, लेंग वेज की, खाने पीने की, कि रिष्टों में सुधा रहा है और ये बाडरी खतम हो जाएं, लेकिन हमारे जिदगे में ऐसा शायद नहीं होगा, अ अगर आप करनल साब यहां से लोग बिठाएंगे जो ट्वीटर एकाउंट और उसका जिकर कर फिर तालुकात किस तरह ठीक होंगे, इस किसम के आप सुन ले राज कादियान साब की बात, इसकि नौलजी नहीं होती है और बुन्यादी तोर पर जाहिल होते हैं, बिगेड़ आप तौर आप तौर लोग बहुत सीनियर हैं, प्लीज लड़ाई लड़ी होगी तो आपने हमारे लंगरों में रोटी तोड़ी होगी, तो आपने हमें क्यों बलाया? राज कादियान साब आप बोल लिए, प्लीज काइनि अगरा बोल रश्व करेंगे तो वो तो रोटी खुटता हूं, पाकिस्तान की रोटी नहीं होते हैं, अच्छा तौर आप तमाम एहवान मेरे रे काबले मोतरम हैं, जो पाकिस्तान से हैं, वो भी इंडिया पैनलिस भी प्लीज मेरे आप सबसे रिक्वेस्ट है, कि बारी का इंतजार कीजिए, बारी बारी सबको मौका मिलेगा बात करने का, करनल जन्वीर साब प्लीज, बिर्गेटे कर दन्वीर साब प्लीज, खामोश हो जाएए, जिन से मैंने सवाल पूचा, बचारे चुप हैं, जन्से मै मैं एक बार फिर ये उमीद आयर करता हूँ, जो पहले भी कहा था, जिसमें दोनों मुलकों में शक्को सुबा, इबद गुमानी नार रहे और तोस्ताना तालुकार हो, लगता नहीं है कि हमारी जिन्दगी के तुरान ऐसा कुछ हो, लेकिन उमीद फिर भी है, आपने तीन पॉर्ट के जिसका जिकर कुगा है, तो तब्लिगी के जिकर कि आपके पैनलिस्न पर केड़र साब ने, हिंदुस्तान में जो भी कुरोना को फैलाने का जुरम करता है, वो जुरमी के नाम से देखा जाता है, मजब के नाम से नहीं, हमारे सिक्ष भाई भी महराश्चा के न हमील ना करते हुए, मीटिंग की थी, जबके हुकम था कि गैधरिंग नहीं हो, तो वो कसूरवार है, उनके खलाफ के चलेगा, अगर सिक्ष भी ऐसे कसूरवार मिले तैकिकात होगी, उन पर भी के चलेगा, तो मजब का इसमें कोई लिना दिना नहीं, दूसरी बात, आपक का लिकर किया था, तेकिए, सीजफायर वालेशन का कोई मकसद होना चाहिए, हिंदुस्तान के पास क्या मकसद है कि हम सीजफायर को वालेट करेंगे, हमारा सीजफायर लाइन के उस तरफ कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना हम इंपिल्टेटर बेजना चाहते हैं, अगर वो मक आपने जादव का भी जिकरिक है, कुल बूशन का, फिर वही, पूरा हिंदुस्तान इस बात को मानता है, कि वो एक रिटाइड नेवल आपसा था, जिसको पाकिस्तान ने एरान से पकड़ के लिया है, उस पर जूटा हिल्दाम है, आप चाहे उसको माने ना माने वालग बात ह इंटरनेशनल कोड अजस्टीस ने भी आपको कहा है, कि आप इसके दुबारा तैकिकात करवा है, रिचेकिंग, वो आप रोचेकर रहे है, उसका ना मुबारिक पटेल, आप जरन आपको पिछ बिता दें, आप हकीकत को एकसब करें, आप इसको बिताए ना बिर गेरिट सम है, आप को पूरी situation आपके सामने है, रहने के बताए कि अगर इसके बताए को बचल आप से पिखिए नहीं है, और इसके को पिखिए नहीं हुआ है, तो समक्राइब कैसे पकिसान पे अग्ट है, रहने अप इसका नहीं क्रूटनवारा गोजट बनावाले इसको पर पटे कर करने और भी एजाजबान सब आपको भी पता है अगले प्रोग्राम में बिर्गेटे गजनफार और जानलव दन्वीर सिंग आप दोनों के लावा कोई नी होगा ठाक एजाजबान सब अगर यही सिच्वेशन है कि कुलबोशन के मौमले पर जर्राज कादियान साब ने उस पर अब क्या कहेंगे कुलबोशन किस्तना पाकिस्तान में आया कैसे जासुसी कर रहा था कैसे पकड़ा गया अब इस पे भी इनकी राए हमसे मुक्तलिफ कैसे हो सकती है मुझे तो आज किसी समझनी आई अगर वो एक ऐसी पूजिशन ले रहे हैं लेकिन अगर वो तो हमारी कस्टी में है को इंटरनेशनल कोड़ अफ जस्सेस पे भी वो केस्ति किया जा जा जुशा है वहां से पी उनको रिलीज नहीं मिली तो दोनों कंट्रीश में एक पूजिशन है लेकि मस साहिल सब हलोते हैं जब किसी भी मसले का इत्राक कर लिया जाए उसको एक पूंटेंशन इशू या एक हल तलब को आमला तस्लीम कर लिया जाए तो फिर आगे बाद बढ़ती है जनर्राज का अधियान की आई रिस्टेक्टिव को ये कह रहे हैं कि मसाहिल होने चाहिए यकी मैं पैनल से रिक्वेस्ट करते हूं जर्बारा इस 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 को फिक्स किए जब तक मैं दनवीर सिंग साब आपके तरह आती हूं और पर जड़ा ज़नल इजास साब को दुबारा ज़रा लाइन पर लीजिए गारजा दन्वीर तरह आती हूं आप सिंपल सवाल में पूचना चाहूंगी इस सिचुएशन को खास्तों पर फेस करने के बाद जो भी हुआ आप लोग अमन चाहते हैं यह अमन ही नहीं चाहते हैं अमन की दोर जो है वो पाकिस्तान के आथ में अगर पाकिस्तान चाहे तो यह दिनों के अंदर जो है अमन हासिल हो जाएगा और अगर वो यह सोचे कि वो दैशत करता रहेगा पाकिस्तान क्या का रहा है मुझे बताएं दनवीर सिंग साथ भारत के अंदर क्लियतों के साथ पा मेरे मुल्क में लौ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है चाहे कोई कुछ भी बोलता रहे हमारे कॉंसिट्यूशनल लौ सुप्रीम है और वो मैटर करता है बाकी इदर उदर कुछ ने क्या बोला ट्विटर पर क्या बेजा आपको किसी ने वाट्सेप क्या कर दिया उसका कोई वैल्यू नहीं है उसकी कोई मानिता नहीं है पड़ मेरे को आप ये बताईए कि जिस प्रकार स आप जिन्द में वाट्सेप की बात भी नहीं कर रही है जो चीजे आउन रेकरड आचूगी उनकी बात कर रही है और एफ आई आर लोजनी होती है एक वो मिया मिट्टो की मजार में जरी जारी होती है आप उनके बारे में कुछ चरए करना साब एक सबाल पिर मैं आती आप लोग क्या कदम उठा रहे हैं कुछ आप इस पर तफसरा करेंगी डॉक्तर आप मुझे बताएं कि हमारे मिनिस्टर्स इस तरह की बाते हैं जैसे आपके मिनिस्टर्स करते हैं मुस्लमानों को लेकर आप जी बिर्गेडिये साब आप हमें ये बता दें कि जो हिंदू पिर्गेडे का ये बाते बाते हैं जो पिर्गेडे के दूख ये अप इनसे वह सवाल कर रही हैं अकल का सवाल है सिंद्ध और एक लड़की के अलावा तो पुछ नी आता जामया इसलामिया में एक लड़की को पकता था उनका फिरोज गांदी वादा मुस्लिम तुम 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 पैदावारी मुसल्मानों के हो तो इंद्रा गांदी का ड्राइवर का था आपके मुसलिक में तुमारे साथ क्या किया सिक्खो ने राजी गांदी के साथ क्या किया सिर्ई पर लेंगे राजीब गांधी को किसे जूते मारे राजीब गांधी को सिखों ने खड़का दिया पहले प्रिकेश कर चुकिए यू पर ना किजिए और धिया करणल साहब विगेडिया साहब पॉइंट ब्लैंक रेंग पे आर इसेश ने गांधी को मार दिया तुम्हें शरम कर दोनों मेहमानों की कि प्लीज बाकी दोनों मेहमानों का विजरा ख्याल करें और इस तरह फिर बात नाज़िन को समझ नहीं आती ब्रेक से आने के बाद यहीं से गुफ्तगू को कांटीनु करते हैं वेलकम बैक नाज़िन आप देख रहें हैसे नहीं चले का जुमे का दिन और जुमे के दिन पाक भारत टाकरा महमानों सब्सक्राइब करनल दन्वीर सिंग साब चले गए उनको कॉल किये रजा ने मेरे प्रोड्यूसर ने तो उनका एक हैना का था कि जी मेरे सोने का वक्त हो के है प्रोग्राम के दरमयान आपका सुने का वक्त होगिया मुझे तो पॉइंटी समझने है बिकाड़ सब करिया आपकी बातों सो तो नींद नहीं आगी उन्हें नहीं मैं तो उतकी बातों को बड़ा लॉजिकली बताना चाहता था और मैं सिर्फ एक कहना चाहता हूँ चले आप हमारी तरफ से कह दे कि सोशल मीडिया अकाउंट है कोई ट्विटर अकाउंट है अब वाशिंटन पोस्ट के और्टिकल उठाके पड़े अब एक अमेरिकन ट्विजन चैनल ने सीजे पोस्ट उसने एक इंडिया के बारे में मूवी बनाई है और उस पे जब वो मूवी शुरू करते हैं वो क्या कहता है कहता है वर्ल्ड होल्ड इस ब्रेथ राइस अफ एनदर हिटलर उसके साथ इंडिया को जलते हुए दिखाते हैं वहां के वो सीजे पोस्ट के उपर आर एस एस की और नरिंदर मूजी की तस्वीर चल रही होती है दुन्या उसको हिटलर कह रही है उस मूवी वो कहता है कि इंडिया इस इंदी ग्रिप ऑफ एक्स्ट्रीम फैशिजम जहां पे रेप हो रहे हैं जहां पे लोगों को मारा जा रहा है जहां पे जो माइनॉर्टीज उसको तो बिगेंडर सब इसको अब क्या दमीर सिंग कह देंग यह वाटसेफ वीडियो है जिस्ट्रा मुझे रहा है वाटसेफ वीडियो के बात कर रहा है कौन सी वाटसेफ वीडियो मैं अपनी बात भी कर रहा यह पूरी दुनिया में यह वीडियो चल रही है उसके साथ सब यूएन कमिशन की रिपोर्ट चाटे पढ़ने आपके मुल्क में जो चीजें हो रही है वो हक्तिकत नहीं रखती मेरे में लिए उसलिए कि वो उस तरह हो रही है जिसको आप अपनी नजर से देखते हैं अब इंडिया की साथ डिस्ट्रिक्स में इंडिपेंडनस मुव्मेंट चल रही है नाइटीन सिक्ष्टी फॉर से वहां पर आंड फोर्स इस पैशल पावर एंडिया नाइटीन फिफ्टी एट पर पास किया था वहां पर हमें मुनीब कादिर ने भी जॉइन किया है सोने जा रहे हैं जी मुनी बॉम वेलकम क्या कहना चाहेंगे मतलब प्रोग्राम से दर्म्यान से उटके चले जाना नीन का भाना करके पर तो उस पर कॉमेंट कर देना फिर जैनल राजकादियां की तरफ आती है जी हमारा परोसी मुलक के अंदर काफी देर से एक ही लहर चाल रही है इस्लामोफोबिया की और माइनॉरिटी के साथ जो सप्रेशन है ये बड़ी देर से एक हम लोगों को ट्रेंट नजर आ रहे है सबसे पहले तो जो अगस्ट 2019 के अंदर उसकी एनेक्सेशन हुई ऑक्यूपेशन और जादे नहोंने बढ़ाई और आर्टिकल 370 खतम कर दिया कश्मीर में फिर उसके बाद हम देखते हैं कि सिटिजिन्शिप अमेंडमेंट एक्ट आया एक ये पूरी क्रोनालिजी है इसके अंदर आप देखें तो स्टेप बाई स्टेप जो मोदी गवर्मेंट है उन्होंने अपनी तरफ से अग्दामात विये कि जो मुसलिम्स हैं वो और मारज सटकों पर आये थे यहां तक कि आप देखें ये जफूरा है और ये जामिया मिलिया इस्लामिया उनिवर्सटी की स्टूडेंट है इनको भी जेल में डाल दिया जबके वो अभी प्रेग्नेंसी की हालत में है तो ये अगर और कुछ नहीं नफरत नहीं तो इसको मैं और क्य कर दिया करूं अपर से जो हमाइगर्निट वर्र्कश साथ की ये जा रही है वो भी सब के सामने है बहुत ही स Learn के स्वाइब मोदी घ्याइब भारती मीलिया ने मुसल्मानों पर डाल दिया तब्रीजी जमात के मेंबरान पर डाल दिया मेरा ये मानना है कि इस वक्त चाहिए वो जो भी मुल्क युना हो जो कॉंग्रिगेशन है वो नहीं होनी चाहिए इस हद तक करना है वो ठीक है लेकिन आप सारा मलबा मुस्लमानों पर अगर डाल दें और आप ये बूल जाएं कि जो उदर की मंदर जाने वाले लोग हैं वो भी मंदरों में कट्छे हो रहे थे तो ओवर आल आपने वेनस ब्रानी है ना कि आप एक सेक्शन आफ ससाइटी को मानॉर्डिस को टागेट ते लिए मैं आपको दुबारा मौका देती हूँ जैनल राज कादियान साभ खामोशे जरा उनकी तरफ जाना चाहूँगी जैनल साभ मुझे जरा बताईए कि दिनवीर सिंग साभ अब मेरी बात सुने बगर चले गए न मैं उनसे आर्ग्यूमेंट करना चाह रही थी बिर्गेटर स कह रहे थे ये अमरीकी कमिशन बराए मख़बी अजादी की 2019 की सालाना रिपोर्ट पढ़िया आपने जिसमें भारत को बकाइदा अकलियतों के लिए माइनौरिटिस के लिए खतर ना कहने डेंजरस तरीन मुल्क करार दे दिया जानल जानल साभ ये को वर्ट सब वीडियो ह डॉक्तर फिला एक तो गंबीर साब छोड़ गए उनका शायद को असली मसला होगा उनके एपसेंस में ऐसी कोई बात करना मैं नहीं समझता सही है लेकिन जो अपनी प्रेजस पर चोड़ के याँ पर चले गे जो बात करके चलेगा उसके जवाब कर सकते हूं अधर के देखेंगे आप उनका ही कहने ही वाटसैएप वीडियो क्या बात कर रही है अमरीकी जो कमिशन उसकी रिपोर्ट की मैं बात कर रही हूँ अभी उनको वाटसेप वीडियो लगती है जब जब जबाब नहीं मिलता तो इसलिए मैं आपसे जबाब चाहरी हूँ आप चलिए इस पर क्या कहते हैं छोड़ दें दें दर्मीर सिंग साब को उनके एफसेप में नहीं बात करते हैं उनके आप बताएं ये रिपोर्ट पे आप क्या कहते हैं क्यों बन गया भारत खतर ना तरीन मुल्क अकलियतों के लिए वाट्स अप पर जो वीडियो आ रहे हैं मैं समयता हूं असी पीशद ही उस पर यकीम करने के काबिल नहीं है ना मैं देखता हूँ ना मैं कोई यकीन करता हूँ तो विडियो पे क्या आता हूँ एक आदम क्या देता हूँ सर्कुलेट हो जाता है उन पर बंदिश भी लगए है कि आप 5 से ज्यादा एक बार फावड नहीं कर सकते उसके बाद भी repeat फावर करते रहते हैं तीन पॉंट है जो relevant आये हम दोनों की तरफ हमारे मसला क्या है कि हम सरत के उस पार देखते हैं अपनी तरफ नहीं देखते हैं छो हमारे अंदर जो कम्या हैं उनको थम चुपाना चाते हैं और जो सरद के पार नजर आता है आपको भी रहम को भी उसको हाइलाइट करते हैं आपको जामिया यूनियूस्टी में क्या होता नजर आ गया आपकी जो एक बीवी जी जिनको प्लास्टेमिका केज चला है था सुम्भी कोट ने चोड़ा था आशिया बेगम वे क्या उनका नाम था वो आप बात नहीं करेंगे तूसरा पॉइंट आप नरेंदर मोधी का नाम भी लेते हो यह वही नरेंदर मोधी हैं जिन्होंने पॉलिटिकल रिस्क लेते हुए क्रिस्मस वाले दिन दोजार पंद्रा को लाहूर गए थे पगैर के परूल के भी नवाज श्रीफ से मिलने अगर वो दोस्ताना हरकत नहीं थी तो क्या था वो क्या समझते आप उसको फिर आप उन पर इल्दाम लगाते जाओंगे लेकिन अगर रिस्ते सुदरने तो एक तरफ से नहीं सुदरेंगे आप हमको कहते हैं हम दैशतकात मुल्क के अगर यह सही है तो ऐसा क्यों है कि यूनराइटी नेशन्स की पानेशिल एक्षिन टास्फोर्स आपके पीछे पड़े विया हमको कुछ ने गोपते हैं हो अगर हम भी दैशतकात दोस्ते दुनिया की नजरों में आप कहते हो दुनिया हमको दैशतकात मानती या मोदी को टेररिस मानती तो यह क्या है जो जन साब ने जो बात की है कि हम अपने अंदर नहीं देखते हैं हम अपने अंदर बड़ा क्लोज दी देखते हैं हमारी सुप्रीम कोट ने आसिया बीबी को छोड़ा आपकी सुप्रीम कोट ने सफिरा बीबी को छोड़ा उसके बाद आपकी हकूमत ने क्या किया आपकी अब भी आपको बताता हूं करना धर्वीर सिंग थे पैरा कमांडो बिटैलियन की मीजुराम में पोस्टेट थे वहाँ पे मानीपूर में पोस्टेट था उसकी कभी वीडियो दिकाल के देख ली उसकी कभी आपका जो कनफेशन उसने आके की थी कि जिस तरह आपकी कस्टोड गए हैं जो दुनिया के रिपोर्टर गए हैं यॉर्पियन उनियन का वफद गया था आपने उसको स्रीनगर से जाने की आगे जाज़त नी दी अगर हितनी हिम्मत थी तो जाने देते ना अगर आप कहते हैं कि आप कॉंस्टिचूशनल कंट्री हैं तो उठा दे फिर कर्फ कि ने कहा था जब वो प्राइम अपना चीफ मिनिस्टर थी कि कश्वीर को एनेक्स कर दें इंडिया के साथ ने पारलिमेंट में करादात पास की थी उस पे युनाइटे नेशन की फ्रेश रेडिलेशन आगी थी कि कि कश्वीर इसे डिस्प्यूटिट टरिटरी वो किसी के साथ एनेक्स नहीं हो सकता आप फाइनेशल एक्शन टास्फोर्स की बात करते हैं अगर फाइनेशल एक्शन टास्फोर्स की आप बात करते हैं और फेटी एफ की बात करते हैं और अगर हमारे पर उनने कहा कि मनी लॉंडि या चीजों के चीज आई तो हमने अपने फिल प्रिपोर्ट के अप्रिशेट किया अब फेटीएफ में सरफ पाकिस्तान तो नहीं है फेटीएफ में तो तीस और भी मौाले के तो क्या सारे दैश्टगर्दी में वहाल है फेटीएफ कौन सा कोई पुलिटिकल टूट ठीक है बिर्गेड़े साब आपका पॉइंट जर्नल स में रिपोर्ट आई इवन जो वर्ल्ड प्रेस में जो रिपोर्ट आई उन्होंने पाकिस्तान के एकदामात की तहरी तारीफ की मैं एक जन्साब आपको एक बात बताऊंगा हमने एक और्गनाईजेशन बनाई न्यूकलर ब्लास करने बाद जिसको एस पीडी कहते हैं स्प कि खिर लेकिन आप ना तो यह मांते हैं के मुसलमानों पर जल्म हो रहा है आप नहीं राजिकातियान सब कर पर जवाब करने की प्रेक चाहने कि बेंगे जी जैनल सब ब्रेक पर जाने से पहले एक से डेड़ मिनट है आपके पस क्या जवाबिंगी सब की गुफ्टगू का नहीं देखें वही बात वही इस तरह के पार नजर आते हैं आपको जो यहां होता है आप उसको मजभ के नजरीय से लेखते हो हमारे अंदर बड़ा मुलक है लोय और प्राप्लम होती है वो हिंदू के खिलाप पी होती है नहीं वह देखना है जनसाब आप पेश में जनसाब स सौरी टू से मजभ के नजरीय से सिर्फ इसलिए देखना है कि आपकी बीजेपी की लीडर्शिप मजभ का लफ़ इस्तमाल करती है आर एसस ने कहा कि इंडिया में सरफ हिंदू को रहना पड़ेगा गोल वालकर ने किताब लिकी ती उसका प्रीफेज लिखा था अभी आप की लीडर्शिप पे आवाद उठाती है आपके 36,000 शाकाद हैं जहां पे आप देशचतगर्द की फोई ट्रेंड करते हैं वो देशचतगर्द था जिसने अपना गांधी साब को मारा था जी जनलेसार वा जो हिंदूत्वा मेंटालिटी है मतलत मैं तमाम हिंदूों को नही अच्छे तरीके से वहाँ पे चल रहे हैं मुसल्मानों के साथ लेकिन जब आप इस तरह की देशचतगर्दी वाली सोच या इंतहा पसंदी शिदद पसंदे वाली सोच को कानूनी रंग दे दें वहाँ पे आपके पार्लिमेंट में भी यही बाते हूं आपकी जो एक पॉ इसको बकाइदा एक कानून की तरह देखें तो फिर बचारे वाँ जो मुसल्मान ने अकलियते हैं वो कहा जाएं कौन सुनेगा उनकी तेखिए वही फिर कह रहा हूं आप उसको मुसल्मान और हिंदू के नजरे से देखते हो यह 370 हमारे कॉंसिकूशन ने एक टेंप्रेरी प्रोविजिन था उसको कभी ने कभी दो अटा नहीं था पार्लिमेंट में बाकादा डिसकुशन हुई है पार्लिमेंट ने डिसिज की बात किरें जन्मस से जवाब लूँगे कि पर किसी मुल्क में अगर आप कहते हैं जन्मस से बड़ा देश है बड़े देश में ऐसा होता ही रहता है तो बड़े देश की डेफिनिशन क्या यह है कि वहाँ पर आखलियतों पर जुल्म होगा अकलियतों को सफर करना पड़ ब्रेक के बाद मिलते हैं के चचाजाद भाई का नम पार्लिमेंट नहीं है पार्लिमेंट जब डिसीयन लेगा और पार्लिमेंट के डिसीयन की वरा से किसी की हक तलफी होती है और पार्लिमेंट तो आपको खुद तहफूस देते है आपके मुल्क आपके देश का बड़े देश का सौरी टू सब के तरह बड़े देश का पार्लीमेंट ऐसे डिसीयन कैसे ले लेता है अतनी असानी से जनर राज कादियान साथ आपको आवाज आ रही है जनर साथ आपने पार्लीमेंट के डिसीयन की बात की थी ब्रेक से पहले आपके बड़े देश का बड़ा पार्लीमेंट इस तरह के डिसीयन कैसे ले लेता है जिसमें किसी की हक तलफी हो जाए या बकाइदा पता चले के जुलम हो गया किसी के ओपर पार्लिमेंट का काम है आपको तहाफूज देना आपका पार्लिमेंट इसथा के कानून जो है नो पास कर देते हैं और पार्लिमेंट के डिस्य-न के पाड़ अब देख रहें कि किस थरा इतजाच कर रहें अपोजिशन भी करिए सुप्रीम कोड में भी लोग गए हैं वहाँ एक्जामिन होगा तो हमारे मुल्क में हर कानून को फॉलो किया जाता है आपका यह कहना कि कानून परलेमेंट कैसे पास कर सकते हैं वो तो फिर आपका नजरीया है ना परलेमेंट के काम एक्ट पास करना उ उन्होंने डिसकर्शन करिए उन्होंने पास किया है मिजॉर्टी इस पास हुआ है वो एक टेंपरिली प्रोविजन को अटाना कौन से बड़ी बात है हमारे पारलेमेंट पी होके के बारे में भी रेजलूशन पास करिए तो यानि ठीक है यह हिंदुस्तान का हिस्ता है जै मुझे एक बात बताए कि जवाब में इसे एक सवाल निकलता और आप यकीनी तोर पे इनकी गुफ्तुगू को भी कुछ जवाब देना चाहरे होंगे वो कहरे जी मिजॉरिटी ने पास किया ने पिर मिजॉरिटी क्या सोच रखती महां पे अकलियतों के बारे में या मुसल वारे इंसिडन्ट के अंदर इन्वार्ट थी उन्होंने खुद फखरिया उस बात को तस्रीम किया अमिज शाज जिनोंने दीमक का नाम दिया मुसलिम माइगरेंट्स को जो के सानों से भारत के अंदर सेटल थे ऐसे लोग जब कानून बनाएंगे अपने कलम से तो उनका कल से बात करना चाहता हूं इन्होंने ये कहा कि आप लोगों को अपने अंदर कोई खराबी नहीं नजर आती आप दूस्रों में देखते हैं देखें ये मैं दिन रात बात करता हूं कि हर कौम और हर नेशन को अपने अपने गिरेबान में जरूर जाकना चाहिए इस बात के उ पर तो मेरी तरव से कोई डिसअग्रीमेंट ही नहीं मैं इंडिविजुल एल पर एक पाकिस्तानी होने के नाते दिन रात इस कोश्च में रहता हूं और दिन रात मैं सोशल मीडिया आप देख सकते हैं इस बारे में बात करता हूं कि चाहे वो मेरे मुलक के अंदर कम्यूनिटी से हो या कोई अकलियत में से हो उन सबकी आवाज मैंने बनना है क्योंकि इसी मेरा कौम स्ट्रॉंग होगा लेकिन आप जब आकर मुझे कहते हैं कि मुस्लमानों के साथ इतना जुमों सितन जो भारत में हुआ वो हुआ ही नहीं उनकी दर्द दर्द नहीं उनक अपने घर खो दिये वो आज किदर जाएं अब जब करोना वाइरस हुआ है कोविड नाइटीन आया है कोई उनके पास ठिकाना नहीं है फिर उनको का जाते है आप आइसलेट करो वो कहा इसलेट करें उनके पास तो कोई घारी नहीं वो अपने ही शहर के अंदर बिचारे ब मीडिया बैठती है और सिर्फ पाकिस्तानियों या मुस्लमानों के बारे में नहीं बलके अपने ही जौन से पुलिटिकल लीडर्स हैं जैसे के कॉंग्रेस पार्टी की सोनिया गांदी अरनब गुसामी दर बैटता है उसको इटैलिन कहता है नफरत से बात करता है एमी तो फाई आर नहीं कटावा फिर आप ये देखिए कि होगी अधित्यानात वो अब चीफ मिनिस्टर है वो कर क्या रहा है कोवेड हाट स्पोट जो कुरोना वाइरस के हाट स्पोट हैं जो भी उसके इलाके में उसने उनको मुस्लमानों के मस्जदों का नाम दे दिया है ताके वहीं ये ताउस्सर पढ़ें कि जैसे कि सर्फ मस्लमानों को कुरोना है और जैसे मुसलमान इसर्फ करोना को केरी का रहे हैं तो जब आप यह कहते हुए नहीं तो बिलकुल ठीक है हमारे मुल्क में उनकों तो कौई प्रूफ़मट की जरूरती नहीं तो आप वहीं के वही इसे बढ़ते ओवी जियाती वोनी पारिए इसके बाप गिर सब आपकी तरफ यहांगी जी अगर आपने पूइंट देना चाहते जी बिलकुल भी जी आपने ब्रेक के बाद सवाल पूछा था मेरे को पहला आप थो आप थो आप यह जवाब नहीं देना चाहता है वो अच्छा मेरे कहाल से सही ने मुझे किसी क पिर आपने उस सवाल का जवाब मुझे दिया था जी तो भी हो गया आप ने फिर वाफ तब लेगी कि बात कर चुक्यों कि आप आप प्रोग्राम में राम से बैठके तहमुल से बात सुनते हैं दनबीर सिंग साब को नीदागी वो चलेगे ना जनसाब मेरे लिए तमाम मह महमान रिस्पेक्टेबल हैं और मैं हमेशा ही कहती हूं अपने महमानों को भी आपको भी के एक दुस्य के पॉइंट सुनते रहें आर्गुमेंट करें दलील से आप बात करें लेकिन अगर आप सब एक दुस्य की बात नी सुनेंगे तो नाजरीन नहीं सुन पाएंगे के क हैना क्या चाहरे हैं आप तमाम लोग यह रिक्वेस्ट में बार बार करती हैं और सफ आप लोगों का नाम लेके नहीं अपने मैंने ब्रिगेड़स साब का भी नाम लिया था पूरे प्रोग्राम में जी अब अपनी बात कंप्लीट करें जी डॉक्टर फिजा हिंड़स्ता हुआ था उन लोगों ने करोना फेलाया था उन्होंने कानून तोड़ा था अगर वो हिंदू होते तो भी एक्शन होता तो आप उसको मजब के नहीं के गुनागा रहे हैं दूसरी बात जो आपने हैं आपको हमारे मनिपूर में किसको मार दिये वो नजर आ गया आपको अपर बुक्ति को कैसे मारत है में साहिल से तरेपन लोग मरे थे वो नजर नहीं आएगा इसलिए कहता हूं आपको इस तरफ की चीज़ें नजर आते हैं उस तरफ की चीज़ें किसी बारा साल बच्चे की टेस पर चोट लगी वो नजर आ जाती हैं तो इक एड़े का कोई बिलकुल मानते हैं आपकी बात हमें नजर आती है अकबर बुक्ति को मारा गया गलत बात बहुत दफ़ा लोगों ने यहां भी कही यहां पे उसको पहचाना भी सही लेकिन उस कतल को सही नहीं कर आपकी मुल्क में तो अगर ऐसी कोई बात होती है तो आप उसको के लिए लड़ रहे हैं तो दे आर नॉट नॉट टरिर्स इटस जैनुवन स्ट्रेगल मैं बस सरफ आपको मश्वरा चोटा से यह है कि दो आर्टिकल है एक सेप्टेंबर 2019 का आर्टिकल है जेफरी गेटर्मेंट में लिखा है न्यू यॉक टाइम में आया है उसकी हेडिं है कि कश्मीर अंकाजिंग एंगर एंड मिजरी उसको कभी पढ़ लीजेगा तो आपको पता चल जाएगा कि मजब का नाम यह कश्मीरियों के ओपर जलम कौन हाईलाइट कर रहा है एक और आर्टिकल है जो फिर न्यू यू यॉक टाइम में आया और वो आगस्ट में आया ता वो भी जेफरी गेटलमन और समीन नजीर ने लिखा था उसका टॉपिक था लिविंग हेल अफ एंगर एंड फियर कश्मीर कट आफ रॉफ रॉम दी वर्ल अंडर दी कंसिस्टेंट लॉक डाउन जहां पर रेप हो रहा है जहां पर जलम हो रहा है जहां पर लोगों को म उसने मजब का नाम नहीं इस्तमाल किया उसने का कश्मीरियों को मारा जा रहा है ऐस किसम का कोई आर्टिकल पाकिस्तान के बारे में किलिंग के बारे में नहीं आया आप कमसकम ये तो पढ़ लीजिए आप पढ़े लिखे आदमी है जस्टिफिकेशन से जाएए दुनिया क प्रेस को देखिए कि वो नरिंदर मुजी को हिटलर कह रहा है या नहीं कह रहा है वो फैशिस्ट कह रहा है इने अमीच चाह को फैशिस्ट कह रहा है या नहीं कह रहा है वाबू बज़र क्या आपका लास कॉमेंट चाहूंगे पर मज़े क्लोजिंग बज़ जाना आप का पुरी दुनिया में एक वबाल आया वाहे है उसके अंदर भारती मीडिया बैठकर पाकिस्तानियों के बारे में जो बातें का रहे होते हैं जो आपका मेजर गौरवारिया ने हमारे मुल्क के बारे बातें कहीं के ये करेंगे हमलों की बातें करना शुरू कर दी और हमलों के ह या डॉक्टर टरफिजा अकबर खान को दीजिये जाद